Communist Party के नेता Kanhaiya कुमार 28 सितंबर को यानी शहीद आजम भगत सिंह के जन्मदिन पर कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। उम्मीद है कि कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ही उन्हें पार्टी में लेकर आ रहे हैं। उनके साथ ही गुजरात के दलित कार्यकर्ता और विधायक जिग्नेश मेवानी के भी कांग्रेस में आने की चर्चा है। Bihar में अपना जनाधार खो चुकी कांग्रेस के पास राज्य में कोई बड़ा चेहरा नहीं है। ऐसे में क्या वह Kanhaiya कुमार में भविष्य का नेता देख रही है? क्या लेफ्ट से सेंटर आने के बाद Kanhaiya वह सब कर सकेंगे जो वह करना चाहते हैं? दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के छात्र संघ का नेतृत्व कर सुर्खियों में आए Kanhaiya से कांग्रेस को क्या उम्मीदें हैं? Kanhaiya कांग्रेस में क्यों जा रहे हैं? वरिष्ठ पत्रकार अरविंद मोहन कहते हैं कि CPI में किसी के लिए कोई बड़ी संभावना नहीं बची है। ऐसे में कोई युवा नेता अगर राजनीति में करियर बनाना चाहते हैं तो उसे परेशानी होगी, इसलिए Kanhaiya भी अपने लिए नए विकल्प तलाश रहे हैं। वो कहते हैं कि CPI भी Kanhaiya को बढ़ाने में रुचि नहीं ले रही थी। पिछले चुनाव में जब गठबंधन बढ़िया बन गया था, लेकिन उनकी पार्टी ने उन्हें प्रमोट नहीं किया। चुनाव के दौरान Kanhaiya ने जो टूर शुरू किया था उसे भी पार्टी लीडरशिप ने रुकवा दिया था। दरअसल उनके सामने कोई रास्ता ही नहीं था। उनकी अपनी पार्टी CPI फरवरी में उनके खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित कर चुकी है। पार्टी के पटना ऑफिस में Kanhaiya ने 1 दिसंबर 2020 को कार्यालय सचिव इंदुभूषण वर्मा के साथ मारपीट की थी। उस समय हैदराबाद में CPI नेशनल काउंसिल की बैठक चल रही थी। दरअसल बेगूसराय जिला काउंसिल की बैठक होनी थी, इसके लिए ही Kanhaiya अपने समर्थकों के साथ पार्टी दफ्तर पहुंचे थे। किसी कारण से बैठक स्थगित कर दी गई। इसकी सूचना ना देने को लेकर Kanhaiya नाराज थे। इस पर Kanhaiya समर्थकों ने वर्मा के साथ बदसलूकी की। तब हैदराबाद में Kanhaiya के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित हुआ था। यहीं से Kanhaiya का CPI से मोहभंग हो गया। पिछले काफी समय से Kanhaiya ने कांग्रेस ज्वाइन करने की खबरें चल रही थी। पिछले हफ्ते CPI महासचिव डी राजा ने उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अफवाहों को खारिज करने को कहा था। दिल्ली में पार्टी के दफ्तर में केंद्रीय नेता उनका इंतजार कर रहे थे, पर Kanhaiya नहीं गए। पार्टी नेताओं के मैसेज और फोन कॉल्स का भी जवाब नहीं दिया। CPI से क्या चाहते हैं Kanhaiya? Kanhaiya ने इस संबंध में कुछ नहीं कहा है। सूत्रों का कहना है कि CPI के कुछ नेता Kanhaiya के संपर्क में थे। Kanhaiya ने उन्हें दो टूक कह दिया कि वे CPI के स्टेट चीफ बनना चाहते हैं, साथ ही चुनाव समिति का चेयरमैन बनना चाहते हैं ताकि प्रत्याशियों का सिलेक्शन वह करे। CPI के नेताओं का कहना है कि कोई भी नेता इस तरह की मांग नहीं कर सकता। यह पार्टी अपने लोगों पर फैसले खुद लेती है। जिम्मेदारी भी पार्टी की सर्वोच्च बॉडी ही तय करती है। अगर Kanhaiya की कोई महत्वाकांक्षा है तो उसे टॉप लीडरशिप से बात करना चाहिए। हालांकि लग नहीं रहा कि कन्हैया अब पीछे हटने वाले हैं। CPI ने कन्हैया को 2019 के लोकसभा चुनाव में बेगूसराय सीट से भाजपा के गिरिराज सिंह के खिलाफ उतारा था। इस चुनाव में कन्हैया 4 लाख से अधिक वोटों से हारे थे। कन्हैया ने भीड़ को तो खींचा पर जीत नहीं पाए। इस वजह से पार्टी उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारी देने से हिचक रही है। पार्टी की नेशनल काउंसिल की मीटिंग में 2 अक्टूबर को कन्हैया पर फैसला हो सकता है। हालांकि अरविंद मोहन कहते हैं कि कन्हैया ने बेगूसराय का चुनाव बहुत अच्छा लड़ा। उनके सामने राजद के अब्दुल बारी सिद्दीकी जैसे नेता थे, इसके बाद भी वो दूसरे नंबर पर रहे। ऐसे में कन्हैया को नए विकल्प तलाशने पड़े। कन्हैया के आने से कांग्रेस को बिहार में क्या लाभ मिल सकता है? बिहार में जदयू और राजद जैसी क्षेत्रीय पार्टियों की बात करें या भाजपा कांग्रेस जैसी राष्ट्रीय पार्टियों की, सभी पार्टियों में दूसरी लाइन के नेता आगे आ रहे हैं। राजद में तो तेजस्वी ने कमान संभाल ही ली है। लोक जनशक्ति पार्टी का नेतृत्व चिराग पासवान के पास है। जदयू के नीतीश पहले ही कह चुके हैं कि अगला चुनाव नहीं लड़ेंगे। भाजपा ने भी सुशील कुमार मोदी को मुख्य जिम्मेदारी से हटाकर संकेत साफ कर रखे हैं। ऐसे में कांग्रेस के पास कोई युवा नेता भी नहीं है जो लंबी दूरी का घोड़ा बन सके। उसे कन्हैया से संभावनाएं नजर आ रही हैं जो लंबे समय में राज्य स्तर पर पार्टी को मजबूती दे सकता है। बिहार में जितनी जरूरत कांग्रेस को कन्हैया की है, उतनी ही जरूरत कन्हैया को कांग्रेस की भी है। कन्हैया के लिए कांग्रेस क्यों अच्छा विकल्प है? कन्हैया ने 2019 लोकसभा चुनाव बेगूसराय से लड़ा। गठबंधन की अनदेखी से उन्हें करारी हार का मुंह देखना पड़ा। रिजल्ट की समीक्षा में कन्हैया ने सलाहकारों का कहना था कि CPI से राजनीति की शुरुआत सही फैसला नहीं था। राजद ने तेजस्वी को उतारकर कन्हैया की मुश्किलें और बढ़ा दी थी। कन्हैया की राजनीति भाजपा विरोध पर आधारित है। JNU के नारेबाजी कांड ने उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाई। ऐसे में वे भाजपा में जी नहीं सकते। संसदीय राजनीति के लिए क्षेत्रीय पार्टियां सही नहीं है। इस वजह से उन्हें राष्ट्रीय पार्टी की जरूरत है। कांग्रेस के अलावा फिलहाल उनके सामने कोई मजबूत विकल्प नहीं है। बिहार की बात करें तो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा का कार्यालय समाप्त हो चुका है। हाईकमान बुजुर्ग नेताओं को अलग करना चाहता है। चिराग तेजस्वी जिस तरह से नीतीश कुमार पर हमला बोल रहे हैं, उतनी ताकत से हमले बोलने वाला कांग्रेस के पास कोई नहीं है। कांग्रेस में शामिल होने के बाद ही कन्हैया राज्य में बड़ी ताकत बन सकेंगे। बिहार में लंबे समय तक पत्रकारिता करने वाले नागेंद्र प्रताप कहते हैं कि ये प्रियंका की राजनीति का असर है। अगर कन्हैया जैसे लोग कांग्रेस में आते हैं तो कांग्रेस खुद को रिवाइव कर सकती है।
अभी की स्थिति में कांग्रेस इस स्थिति में नहीं है कि वो तेजस्वी को चैलेंज कर सके। ऐसे में वो खुद को मजबूत करने की ही कोशिश करेगी। वहीं राजद प्रवक्ता प्रेम कुमार मनी कन्हैया के कांग्रेस में शामिल होने में कांग्रेस को कोई फायदा होता नहीं देखते हैं। क्या जिम्मेदारी मिल सकती है कांग्रेस में कन्हैया को? फिलहाल कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। सितंबर की शुरुआत में CPI की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में सबसे युवा सदस्य कन्हैया ने कांग्रेस नेता Rahul Gandhi से मुलाकात की थी। तब से ही अटकलों का बाजार गर्मा गया था। सूत्रों का कहना है कि फिलहाल कन्हैया को राज्य पर फोकस करने के लिए कहा जा सकता है। Rahul Gandhi ने 16 जुलाई को सोशल मीडिया वॉलंटियर्स की बैठक में कहा था, बहुत से लोग हैं जो बीजेपी आरएसएस से नहीं डरते हैं, वे कांग्रेस के बाहर हैं, वे सभी लोग हमारे हैं, उनको लाएंगे और जो हमारी पार्टी में रहकर डरते हैं उन्हें बाहर करना चाहिए, वे आरएसएस में जा सकते हैं, हमें उनकी जरूरत नहीं है, हमें बेखौफ लोग चाहिए। अगर राहुल के इस बयान को डिकोड किया जाए तो कन्हैया और Jignesh Mevani जैसे युवाओं को महत्वपूर्ण भूमिका मिल सकती है। अब तक तो पार्टी के युवा चेहरों की आउटगोइंग ही रही है।
2019 के लोकसभा चुनाव हारने के बाद से कांग्रेस ने ज्योतिरादित्य सिंधिया, जितिन प्रसाद और सुष्मिता देव जैसे युवा चेहरों को खोया है।